CGHS Pharmacist यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, जो कि ministry of health and family welfare के अंडर आता है ये डिपार्टमेंट। अब आप जैसा कि जान रहे हैं कि इस डिपार्टमेंट के तहत हमें 722 वैकेंसीज का नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है साल 2024 में। अब बात यह आती है, सर तैयारी कैसे करें, क्या हो सकता है सिलेबस, कितने क्वेश्चन आते हैं, क्या क्या इसमें सब्जेक्ट कवर होंगे, क्या क्या एलिजिबिलिटी है, तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं CGHS Pharmacist के बारे में। यहां पर देखते हैं हम सबसे पहले कि ये किस ग्रेड की पोस्ट होने वाली है, that is pharmacist grade की ये पोस्ट होने वाली है और इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो देखने वाली बोली गई है। देखिए, हर वैकेंसी में डिप्लोमा एलिजिबल किया गया है, पर जो हमें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के तहत हमें पता लग रहा है that is your, इसमें फार्म डी और बी फार्मा स्टूडेंट्स केवल एलिजिबल होंगे। जी हां, पिछली नोटिफिकेशन के तहत और इस बार नोटिफिकेशन के तहत इसमें फार्म डी और बी फार्मा एलिजिबल होंगे। उसी के बाद मैं बात करूंगा रजिस्टर्ड होना चाहिए। यस, मतलब जो फार्मासिस्ट है, जैसे रजिस्ट्रेशन हो जाता है, लाइसेंस मिल जाता है, वो आपका कंप्लीट होना चाहिए। उसी के बाद यहां पर अगर देखा जाए एलिजिबिलिटी के बाद एज लिमिट, एज लिमिट में अपर एज दे दी गई है 27 साल और लोअर एज लिमिट दे दी गई है 18 साल, मतलब इससे ज्यादा। और कुछ कैटेगरी वाइज इंप्रूवमेंट होता है, वो आप जब हमें डिटेल्ड नोटिफिकेशन हमें मिलेगा तब हम यहां पर बात करेंगे। अब मैं यहां पर एक चीज आपको ऐड करना चाहूंगा कि ये जो नोटिफिकेशन, ये जो इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है, ये पीछे जो पिछली बार नोटिफिकेशन आई थी उसके तहत यहां पर आपको बताया जा रहा है इंफॉर्मेशन, ठीक है। उसी के बाद अगर मैं आगे बात करूं, सैलरी की बात करूं, तो पे स्केल यहां पर लेवल 5 का मिलने वाला है, 29,200 से लेकर 92,300 इसका पे स्केल होने वाला है। अदर अलाउंसेस में टीए, डीए, आपका एचआरए, आपका बोनस, ये सब इंक्लूड करके। तो मैं यहां पर एक रफली सैलरी बता देता हूं, जैसे ही कैंडिडेट अपना ज्वाइन करता है तो उसका 45 टू 50,000 रुपीज सैलरी उसके पास पहुंचता है इन हैंड, ठीक है। पीएफ वीएफ भी करता है, बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं इसमें, इंश्योरेंस, हेल्थ स्कीम, ठीक है। उसी के बाद अब इसमें सिलेक्शन प्रोसेस आखिरकार क्या होने वाला है। Selection process computer based test होगा, याद रखिएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो आप लोग अपना जैसे टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट, रजिस्ट्रेशन, ये सब रेडी रखें।
कैंडिडेट का मेडिकल टेस्ट होगा, फिर उसके बाद ट्रेनिंग होगा। ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस फॉलो किया जाएगा, याद रखिएगा। उसी के बाद आगे मैं बात करता हूं, सिलेक्शन प्रोसेस की यहां पर क्लियर हो गया है। अब यहां पर लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं। देखिए कई बार एग्जाम पैटर्न में 200 क्वेश्चन भी देखने को मिले हैं, कई बार 100 क्वेश्चन भी देखने को मिले हैं। बात यहां पर सिलेबस की आती है, जस्ट आप इसको सही कर लीजिएगा, ये 40 है, ठीक है, 40 मार्क्स का है। तो यहां पर अब एक चीज समझिएगा, जो आपका फार्मा का सेक्शन आता है वो केवल 40 मार्क्स का आता है, 40 मार्क्स का, जी हाँ 40 मार्क्स का आता है, 40 क्वेश्चन आते हैं, 40 मार्क्स होते हैं, ठीक है। उसी के बाद प्रोफेशनल मतलब फार्मा की बात हो रही है यहां पर, फार्मा की, ठीक है। उसी के बाद मैं बात करूं general awareness, general intelligence and reasoning, English Hindi language, ये आपका तीनों 20-20 मार्क्स का होता है। अगर एग्जाम के कंपैरिजन में अगर मैं इसको CGHS और आरआरबी में कंपैरिजन करूं तो वहां पर हमें 30 मार्क्स का देखने को मिलता है, पर यहां पर आप देख सकते हैं 60 मार्क्स का। तो मेजरली 60 मार्क्स का हमारा नॉन फार्मा आता है। सो ये एक बहुत बड़ा चेंज हमें देखने को मिल रहा है। उसी के बाद सिलेबस, अब मैं यहां पर सिलेबस को सोचने का एक मैं पॉइंट आपको बता देता हूं। ये सिलेबस कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आधार पर बनाया गया है, ठीक है, कुछ दिया भी गया है CGHS की तरफ से। देखिए जब एलिजिबिलिटी फॉर्म डी दिया गया है कि फॉर्म डी वाला फिल करेगा भाई, ठीक है, फॉर्म डी और बी फॉर्म एलिजिबल है, तो जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है वो बी फार्म का सिलेबस लेंगे। तो यहां पर आपका जो सब्जेक्ट है वो बी फार्म का होने वाला है, जैसे कि HAP, analysis, ceutics, pharmaceutical inorganic chemistry, remedial biology, pharmaceutical organic chemistry, biochemistry, pathophysiology and computer application और एनवायरमेंटल साइंस। इसके बाद भी अगर मैं बात करूं, यहां पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और ये जो मैं आपको बता रहा हूं ना, इसकी पीडीएफ आपको Telegram Group में मिल जाएगी। नीचे दिया गया डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक है, वहां पर आप जा सकते हैं और वहां पर से आप ये पीडीएफ को दे, ले सकते हैं, देख सकते हैं। दूसरी बात, कई बार आपका क्वेश्चन रहता है कि सर मैं प्रीवियस ईयर पेपर कहां से Download करूं, तो मैं आपको वेबसाइट बता देता हूं, pharmacy India dot co dot in, pharmacy India, pharmacy India dot co dot in पर आपको CGHS का एक अलग ही सेक्शन मिल जाएगा, वहां पर प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे, वहां पर आप जाकर देख सकते हैं। So this is an subject, ठीक है, ये आपके फार्मा के सब्जेक्ट हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बात आती है नॉन फार्मा की, जो कि आपका 60 मार्क्स का होने वाला है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं general intelligence and reasoning, general awareness और इंग्लिश एंड हिंदी लैंग्वेज का, ठीक है। इंग्लिश एंड हिंदी लैंग्वेज में अगर मैं बात करूं, जीके जीएस ये सब इंक्लूड कर लें तो यहां पर हमें इससे देखने को मिलेंगे क्वेश्चन, ठीक है। अब ये जो पॉइंट्स हैं आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं रीड आउट करके नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो शॉर्ट हो तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। अब बात यह आती है कि सर हम तैयारी कैसे करें, ठीक है, हम तैयारी कैसे करें। तो मैं आपको एक ऐसी बुक जो कि हर फार्मा एस्पिरेंट के पास होनी चाहिए, चाहे वो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, that is your Mission Pharmacist. Yes, इस Mission Pharmacist बुक के अंदर आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाते हैं, previous year paper which helps you in your preparation कि क्वेश्चन किस तरीके का आएगा, किस तरीके का पैटर्न होता है और मुझे क्या माइंडसेट रखना, ठीक है। और सबसे अच्छी बात, ये हमने Flipkart पर अवेलेबल करा दी है, कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है, ठीक है, at the cost of 299 rupees with the shipping cost, ठीक है। सो आप अपनी तैयारी को मजबूत रखिए, CGHS की वैकेंसीज कुछ ही पल में आने वाली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अगर आपका कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे Whatsapp Group में जुड़ जाइए, टेलीग्राम में जुड़ जाइए, वहां पर आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then जय हिंद एंड जय भारत।